हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ये आप देखें ऑसिलोस्कोप नज़र आ रही है। हाँ, ये एक डिवाइस है जिसके ऊपर देखें ये चेंजिंग क्वांटिटी इस तरह का आपने देखा है, ऑल्टरनेटिंग करंट होता है। तो इसके ऊपर एसी करंट और एसी दो चीज़ें, ऑल्टरनेटिंग करंट और ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज, तो इनकी मैग्नीट्यूड फाइंड करते हैं इसके ऊपर से। हाँ जी, तो लिखा है the cathode ray oscilloscope is an instrument which is used to display करती है क्या, magnitudes of changing electric currents और पोटेंशियल्स, यानी पोटेंशियल का मतलब वोल्टेज होती है। तो ये information is displayed on the screen of the cathode ray tube. इसके ऊपर इस साइड पे पैनल होता है, ये स्क्रीन होती है, इस स्क्रीन के ऊपर आपको ये इंफॉर्मेशन शो हो रही है। तो ये स्क्रीन एक विंडो नज़र आ रही है, विंडो टाइप है, ये गोल भी हो सकती है सर्कुलर, और ये इस तरह की रेक्टेंगल या स्क्वायर शेप में भी हो सकती है, स्क्वायर शेप। आपने देखा कि स्क्रीन के ऊपर इंफॉर्मेशन आ रही है, स्क्रीन किसकी, Cathode Ray tube की। तो आगे आपको पता है दिस स्क्रीन अपीयर्स एज या तो सर्कुलर होती है या फिर रेक्टेंगुलर विंडो होती है। यूजुअली विद सेंटीमीटर ग्राफ इसके ऊपर इम्पोज होता है, यानी सुपर इम्पोज्ड ऑन इट, यानी उसके ऊपर लगा होता है। जैसा कि आप इसके अंदर देख रहे हैं ग्राफ पेपर भी बना हुआ है। तो इधर एक और इंफॉर्मेशन एग्जांपल आपको दी हुई है, picture tube in our TV set, ये पुराने जो टीवी होते थे ना, एंड द डिस्प्ले टर्मिनल और जो मॉनिटर होते थे ऑफ मोस्ट ऑफ कंप्यूटर्स, वो कैथोड रे ट्यूब्स ही होती थी, यानी पुराने टीवी और पुराने मॉनिटर यानी डिस्प्ले थे तो वो कैथोड रे ट्यूब्स ही होती थी। अब इसके अगर पार्ट्स देखें ना, Cathode Ray Oscilloscope यानी सीआरओ के, तो ये तीन पार्ट हैं। एक यहाँ से पहले पहले है, इसको electron gun बोलते हैं। फिर एक यहाँ तक पार्ट है, इसको Deflection Plates या डिफ्लेक्टिंग सिस्टम कहते हैं। और एंड पे ये जो पार्ट बना हुआ है ये स्क्रीन है, फ्लोरेसेंट स्क्रीन। और electron gun के अंदर एक नई चीज़ ये आपने देखी, ये डॉटेड ग्रिड लगी हुई है, इसको जी बोलते हैं, इसका नाम है कंट्रोल ग्रिड। तो ये तीनों पार्ट्स आपने देख लिया, electron gun with control grid भी है, Deflection Plates भी हैं और फ्लोरेसेंट स्क्रीन भी है। और सबसे पहले electron gun हमने पढ़ना है, तो उसके अंदर देखें सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से निकलते हैं, इस चीज़ से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। ये है कैथोड, ये देखिए कैथोड है। कैथोड को जब हीट करेंगे, पीछे इसके फिलामेंट लगी हुई है टंगस्टन, टंगस्टन फिलामेंट को ये देखिए सिक्स वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट किया गया है। ये टंगस्टन हीट अप होगी और उसकी वजह से कैथोड हीट होगा, कैथोड के अंदर से इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे। और जब ये इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, इनको कंट्रोल करने के लिए ये आगे ग्रिड लगाई गई है, इसका नाम है कंट्रोल ग्रिड।
देखें जी, इस ग्रिड के साथ मैंने ये नेगेटिव पोटेंशियल लगा दिया है। इस ग्रिड पे नेगेटिव पोटेंशियल होगा और इधर जो इलेक्ट्रॉन है उनके ऊपर भी नेगेटिव पोटेंशियल है। वो इलेक्ट्रॉन आ इधर को रहे हैं क्योंकि ये एनोड लगा हुआ है, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है। तो इलेक्ट्रॉन्स और एनोड के दरमियान में ग्रिड है, उस पे नेगेटिव चार्ज है। देखिए ये तो इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगी और इसका चार्ज जितना ज़्यादा होगा उतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगी। रिपेल करने का मतलब एनोड तक नहीं आने देगी, यानी इसका चार्ज ज़्यादा करेंगे तो इधर इलेक्ट्रॉन्स कम आएंगे, जब इधर कम आएंगे तो प्लेट्स के अंदर से भी कम गुजर के और इधर स्क्रीन पे भी इलेक्ट्रॉन्स कम आएंगे। जब इलेक्ट्रॉन थोड़े आएंगे तो उसकी वजह से वो स्पॉट जो है ना वो डार्क बनेगा, यानी ब्राइट नहीं बनेगा। तो ज़्यादा ब्राइट स्पॉट बनाने के लिए क्या करना है, इसका नेगेटिव चार्ज कम करना है। जितना नेगेटिव चार्ज कम होगा उतने इलेक्ट्रॉन्स आगे पास हो जाएंगे। जब पास होके स्क्रीन पे जाएंगे तो स्पॉट ज़्यादा ब्राइट बनेगा। तो यहाँ से पता चला कि ये जो कंट्रोल ग्रिड है ये ब्राइटनेस को कंट्रोल करती है, जो स्क्रीन के ऊपर ब्राइटनेस आती है। चलें, इसने तो इलेक्ट्रॉन्स को कंट्रोल किया ना, ब्राइटनेस को कंट्रोल किया, जो ब्राइट इधर ब्राइटनेस बननी थी। लेकिन ये जो एनोड है ये क्या करता है, देखें इनका साथ लिखा है एक्सेलरेटिंग एंड फोकसिंग एनोड। ये दो काम करता है, इन इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट करता है और फोकस करता है। फोकस करके यानी एक बीम बनाता है। तो बस electron gun का काम ही ये है कि इलेक्ट्रॉन्स की बीम को बना दे और बीम आगे फिर डिफ्लेक्टिंग सिस्टम में दाखिल हो जाती है। हाँ जी, तो देखिए electron gun में ये लिखा है, electron gun consist of electron source, वो क्या था, इलेक्ट्रिकली हीटेड कैथोड था, दैट इजेक्ट्स इलेक्ट्रॉन, यानी कैथोड से इलेक्ट्रॉन निकले फिर वो आगे ग्रिड आ जाएगी। Electron gun also has an electrode called grid G for controlling the flow of electrons in the beam. तो ग्रिड के ऊपर चार्ज कौन सा है, grid is connected to negative potential. देखिए the more negative potential this sorry the more negative this potential, फिर more electron will be repelled, will be repelled from the grid and hence fewer यानी कम electrons will reach the anode and the screen. The number of electrons reaching the screen determine the brightness of the screen. Hence, the negative potential of the grid can be used to used as a brightness control. तो यहाँ तक अभी सारा ग्रिड जी के बारे में आया है और अब एनोड की बारी आएगी। तो anode is connected to positive potential and hence is used to accelerate. इसके दो काम हैं, एक तो एक्सेलरेट करना इलेक्ट्रॉन्स को एंड उनको फोकस करना into fine beam as they pass through the anode. तो ये देखें एनोड के बारे में लिखा, पीछे वाला जो यहाँ तक था ये यहाँ से लेके ये ग्रिड जी के बारे में था और उससे पहले ये हीटेड कैथोड के बारे में जहाँ से इलेक्ट्रॉन्स इमिट होते हैं। हाँ जी, अब जैसे ही इलेक्ट्रॉन एनोड से निकलेंगे तो ये देखें एक पेयर है प्लेट का, ये हॉरिजॉन्टल प्लेट्स हैं, लिखा है प्लेट फॉर वर्टिकल डिफ्लेक्शन है, ये हॉरिजॉन्टल दोनों, लेकिन ये इन इलेक्ट्रॉन को या ऊपर को लेके जाएंगी या नीचे को, यानी ये इस तरह वर्टिकल जो स्पॉट ऊपर नीचे जाएगा ना वो इन प्लेट्स की वजह से जाएगा। तो फिर ये क्या हुआ, दो एक पेयर है प्लेट्स का, दोनों हॉरिजॉन्टल हैं, इनका काम क्या है, ये स्पॉट को वर्टिकली ऊपर या नीचे को मूव करवाता है। तो इनके यानी वो कब मूव करेगा, जब इनको आप वोल्टेज देंगे, करंट देंगे। तो उसके बाद इलेक्ट्रॉन इन प्लेट्स में आता है, ये प्लेट्स हैं तो वर्टिकल, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन को इस साइड पे मूव करवाएंगी हॉरिजॉन्टली, तो फिर इनका नाम प्लेट्स फॉर हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन। तो ये बस वाई प्लेट्स होती कौन सी, हॉरिजॉन्टल है, काम इनका है वर्टिकल डिफ्लेक्शन। और एक्स प्लेट्स होती वर्टिकल है, लेकिन काम इनका क्या है, हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन करना। तो ये प्लेट का सिस्टम भी हो गया, डिफ्लेक्टिंग सिस्टम भी हो गया। तो इसमें भी लिखा है after leaving electron gun electron beam passes between a pair of horizontal plate, है तो हॉरिजॉन्टल लेकिन ये वर्टिकल प्लेन में डिफ्लेक्ट करेंगी स्पॉट को, और उसके बाद पेयर ऑफ वर्टिकल प्लेट्स हैं तो वो हॉरिजॉन्टल मूवमेंट करेंगी स्पॉट की। हाँ जी, अब बारी आ जाती है फ्लोरेसेंट स्क्रीन की। और ये क्या होता क्या है, ये एक ग्लास की स्क्रीन होती है, उसके ऊपर पेस्ट किया होता है या पेंट किया होता है, थिन लेयर होती है फास्फोर की। और फास्फोर एक ऐसा मटेरियल है जब उस पे आके इलेक्ट्रॉन लगेंगे तो उससे लाइट निकलती है। तो देखिए fluorescent screen, screen of a cathode ray tube consist of a thin layer of phosphor which is a material that gives light. तो फास्फोर होता है, उससे लाइट निकलती है कब, as a result of bombardment by fast moving electrons. और इसके आगे ये वाला जो पैराग्राफ है ये है यूजेस, इसके uses of CRO. CRO is used in many fields of science. पहले तो डिस्प्लेइंग वेव फॉर्म, इसके ऊपर वेव फॉर्म आ जाती है। दूसरा मेजरिंग वोल्टेजेस, ये स्टार्ट में हमने पढ़ा था वोल्टेज, एसी करंट और वोल्टेज भी मेजर करता है, दो हो गए। रेंज फाइंडिंग यानी रेंज फाइंड करनी जैसे रेडार के अंदर होता है। फिर एको साउंडिंग, एको साउंडिंग आप स्टार्टिंग में पढ़ आए हैं, depth of the sea bed, समंदर की गहराई जो है ना सी की, वो इससे फाइंड करते हैं। चार यूजेस हो गए। C R O is also use to display heart beats, hospitals में भी आपने देखा होगा उधर भी सी आर ओ लगा होता है। तो ये यूजेस हो गया, शॉर्ट में आए तो दो नंबर का ये आ जाता है uses of C R O. Thank you.